दुनिया में सबसे आसान काम है विस्वास खोना, कठिन काम है विस्वास पाना और उससे भी कठिन काम है विस्वास बनाए रखना कर्मों का परिडाम किसी ना किसी रूप में जरूर मिलता है इसलिए अच्छे कर्मों करो ताकि परिडाम भी अच्छा मिले अगर बीमारी इसके की होगी तो वह आपको बरबात कर देगी और अगर बीमारी किताबों की होगी तो वह आपको आबात कर देगी खुद को माचिस की तीली की तरह मत बनाओ जो थोड़े से घरसट से सुलक जाती है बनाना है तो खुद को सांथ सरोवर की तेरह बनाओ जिसमें अगर कोई आग भी फेकते तो वो भी बुझ जाए एक मिनट में कभी जिन्दगी नहीं बदलती है लेकिन एक मिनट में सोच कर लिया गया फैसला आपकी पूरी जिन्दगी बदल सकती है जीना है तो उस दीपक की तरह जीओ जो एक राजा के महर में उतनी ही रोसनी देता है जितनी एक गरीब की जोपड़ी में याद रखना अगर बुरे लोग समझाने से समझ जाते तो बासुरी बजाने वाला कभी महाभारत होने ही नहीं देता अकेले हो तो बिचारों पर काबू रखो और सब के साथ हो तो जुबान पर काबू रखो बोले गए सब्द ही ऐसी चीज है जिसकी वजह से इनसान या तो दिल में उतर जाता है या दिल से उतर जाता है ख्वाइशों के भीड में ए तु क्या कर रहा है इतना तो जीना भी नहीं जितना तो मर रहा है खुदा ने बड़े अजीब से एरिस्ते बनाए है सबसे ज़्यादा वही रोया है जिसने दिल से निभाए है जब अंदर से दिल तूट जाता है तो खामोसी के सिवा हर आवाज तकलीफ देती है कुदरत के फैसले पर कभी सक्मत करना अगर सजा मिल रही है तो गुनाह भी हुआ होगा जो अपना है ओ कभी दूर नहीं जाएगा जो दूर चला गया समझो ओ कभी अपना था ही नहीं निकले हम दुनिया की भीड में तो पता चला की हर ओ सक्स अकिला है जो दूसरों पर भरोसा करता है ना जाने कौन सी सिकायतों का हम सिकार हो गए जितना दिल साफ रखा उतना गुनहगार हो गए कुछ रिष्टे किराए के मकान जैसे होते हैं कितना भी सजालो कभी अपने नहीं होते दुनिया में सिर्फ दिल ही है जो बिना आराम किये काम करता है इसलिए उसे खुश रखो चाहे ओ अपना हो या अपनो का हो कैलेंडर हमेशा तारीख को बदलता है लेकिन एक दिन ऐसी तारीख भी आती है जो कैलेंडर को ही बदल देती है इसलिए सब्र रखो वक्त हर किसी का आता है तलवार के घाव मिट जाते हैं लेकिन बातों के घाव हमेशा याद रहते हैं झाल झाल